यहां लेकिए यह हमने लिए है तीन कप सूजी आप बारिक सूजी यह मोटी सूजी जो भी आपके पास अविलेबल हो यहां हम लिए है एक कप दही हलका खटा हो तो भी चलेगा और फ्रेश हो तो भी चलेगा यह यह हम लिए है एक इनो एक छोटा चमश नमक और एक कप पानी पहले हम यह दाल देंगे इसमें नमक भी डाल देते हैं, मिक्स करेंगे इसे, देखिए हमने मिक्स कर लिया है, ध्यान डखिएगा, सूजी इस तरह से हो जाने चाहिए, यह जी सूजी थोड़ी से ड्राय रहती है, तो आप इसमें एक चमश या दो चमश दही और डाल सकते हैं, पर यह सूजी इस तरह से दही में हो जानी चाहिए, और अब हम इसमें पानी डालेंगे, अभी मिक्स करके देखते हैं पहले से, यह हमने एक कप पानी डाल लिया है, मिक्स कर लेते हैं से अच्छे से, यह देखिए, मिक्स कर लिया है, हमने इसे इस तरह से इस तरह से होना चाहिए, और अब हम इसे दस मि अच्छी से फूल जाएगे आधियो हमने इड्ली इट्ली स्टेंड लिया है और अब हम इसमें एक गलस पानी डाल देंगे आधिक और इस का अम-फोड़े नगा देंगे और अब हम इसे मीडियम गैस पर इसमें स्टीम बनने देंगे यहां देखिए हमने दो एडली के स्टेंड लिए हैं इसमें हम थोड़ा थोड़ा रिफाइन डालके इस तरह से इसको अच्छे से ग्रीस कर देंगे दोनों को ताकि हमें इडली निकालने में आसानी रहेगी बैटर चेक कर लेते हैं यह देखिए सुजी फूल गई है और यह बैटर काफी गाड़ा हो गया है अब हम इसमें यह इनो मिला देते हैं और थोड़ा सा पानी सिकी उपर डालते हैं मिक्स करेंगे से लेकिन अभी यह बैटर और गाड़ा है तो उसके लिए हमें क्या करेंगे इसमें थोड़ा सा पानी और मिलाएंगे मिक्स करेंगे से अच्छे से यह देखिए हमारा बैटर तयार है इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए यह देखिए यहां हमें वन थर्ड कप पानी लगा है और फटा फट से यह बैटर को यहां डाब लेते हैं इसमें स्टेंड में यह देखिए और इस तरह से थोड़ा थोड़ा कर लेंगे टैप ताकि जो भी इसमें एर बबल्स होंगे वो निकल जाएंगे इसमें इसमें स्टीम बन गई होगी इसमें रख लेते हैं अब मेडियम कर देगे हमारी एडली अच्छे से फूल गई है चेक कर लेते हैं इसे इसमें हम किसी भी एक इड्ली में इस सरे से करेंगे तो देखें चाकू हमारा बिल्कुल क्लीन आया है और अगर आप हाथ से भी टच करके देखेंगे तो हाथों पे कुछ भी नहीं आएगा एक दम से ड्राइ रहेगा और यदि ऐसा होता है कि चाकू प चाकू से इस तरह से किनारे से यह देखिए हमारी इड्ली बनकर तयार है यह देखिए इदर से एकदम से जालीदार है इस तरह से इड्ली का बनना यानि की इड्ली आपके परफेक्टली बनी है यह देखिए कितनी स्पॉंज है यह अच्छे से फूल गई है यह देखिए ह हमारी software sponge idli बनकर तयार है, बहुत ही अच्छी बनी है, काफी sponge है, एकदम से जालीदार बनी है, आप देख सकते हैं, आप इसे सांबर के साथ में खा सकते हैं, सांबर का वीडियो मेरे चल पड़ है, आप आप इन इडलियों को फ्रैड करके भी खा सकते हैं, फ्रैड इडली का वीडियो मेरे चल पड़ है, आप आप से देख सकते हैं, साथ ही यह दिया आपको मेरे आज की रेसिपी पसंद आई है, तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके बताएं कि आपको यह कैसी लगी,